नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिथुन राशि 15 मार्च से लेकर 21 मार्च 2022 तूफानी खबर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों के लिए साप्ताहिक राशिफल, यानी कि मार्च महीने का तीसरा सप्ताह 15 मार्च से लेकर 21 मार्च 2022 तक का समय कैसा रहेगा मिथुन राशि वाले जातकों के लिए। हम आपके करियर की बात करेंगे, बिजनेस व्यापार कारोबार की बात करेंगे, पारिवारिक जीवन की बात करेंगे, दाम्पत्य जीवन, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, एजुकेशन की स्थिति कैसी रहेगी, लव लाइफ कैसी रहेगी, नौकरी व्यापार विदेश की यात्राएं कैसी रहेंगी, सभी पहलुओं के बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम मिथुन राशि का दिन की शुरुआत करते हैं और फिर तमाम ग्रह गोचरी स्थितियों की बात करेंगे। देखिए, दिन की शुरुआत होगी फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष द्वादशी तिथि से और अंत चैत्र माह के कृष्ण पक्ष तृतीया तिथि से होगी। चंद्रमा चार भाव पे सक्रिय रहेंगे, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या और तुला राशि पे, यानी कि आपके दूसरे भाव पे, तीसरे भाव, चतुर्थ और पंचम भाव पे चंद्रमा गोचर करेंगे मिथुन राशि के जातकों। सूर्यदेव मीन राशि पे रहेंगे आपके दसम भाव पे और नवम, नवम भाव पे, आपके भाग्य भाव पे देवगुरु बृहस्पति और आपके राशि के स्वामी बुध ग्रह भी विराजमान रहेंगे। आपके अष्टम भाव पे तीन ग्रहों का योग, त्रिग्रही राजयोग का निर्माण होगा। शनि, मंगल और शुक्र की युति बनी हुई है, ये बहुत ही विशेष रहने वाला है। और साथ ही साथ मिथुन राशि के जातकों राहु वृषभ और केतु वृश्चिक राशि में रहेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियाँ। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि आपके लिए यह 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक का समय कैसा रहेगा। और साथ ही वीडियो को लास्ट में हम आपको तूफानी खबर भी बताएंगे। तो चलिए मिथुन राशि के जातकों शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं मिथुन राशि के जातकों कि आपका करियर और आपका बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा। तो देखिए, करियर में कुछ नई उपलब्धि हासिल होगी, करियर में कुछ विशेष सफलताएं प्राप्त होंगी इस सप्ताह। यह सप्ताह विशेष रहेगा। धन भाव से चंद्रमा गोचर करेंगे तो धन इनकम यानी कि सैलरी में वृद्धि होगी, नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे, कुछ अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। साथ ही आपके बड़े अधिकारियों को सपोर्ट मिलेगा, जो आपके उच्च अधिकारी हो वो आपके कार्य क्षेत्र में आपकी प्रशंसा कर सकते हैं, विशेष उपलब्धियां प्राप्त हो सकती है, कुछ महत्वपूर्ण आप निर्णय ले सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं करियर से संबंधित। बिजनेस व्यापार कारोबार का विस्तार कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ नए अवसर आपको प्राप्त होंगे, नई जिम्मेदारियां आपकी बढ़ सकती है। साथ ही साथ आपके सोचे हुए कार्यों में इजाफा होगा, सोचे हुए कार्य आपके पूरे होंगे, कुछ महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं, बिजनेस व्यापार कारोबार का विस्तार कर सकते हैं। मिथुन राशि के जातकों 15 मार्च से लेकर 21 मार्च तक का समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तीसरे भाव पे जब चंद्रमा गोचर करेंगे तो पराक्रम में वृद्धि होगी, साहस और धैर्य के साथ आगे बढ़ेंगे।
इंपॉर्टेंट कोई डिसीजन ले सकते हैं कारोबार से संबंधित और बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा, बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकते हैं जॉब के लिए और साथ ही साथ रुका हुआ फंसा हुआ धन, ऋण कर्जों से मुक्ति और पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार कारोबार करते हैं तो मिथुन राशि को विशेष लाभ होगा। त्रिग्रही राजयोग का निर्माण भी हो रहा है, ये भी आपके लिए एक तूफानी खबर है क्योंकि शनि, मंगल और शुक्र की युति बन रही है इस सप्ताह में मिथुन राशि को, तो ये भी आपके लिए बहुत विशेष रहेगा। तो कई तरह के राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहे हैं जिसका लाभ होगा। साथ ही बैंक से लोन वगैरह मंजूर होंगे जिससे आपकी आर्थिक स्थिति, वित्तीय मामलों में सुधार होगा। जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी कर सकते हैं और मार्केटिंग के क्षेत्र में विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। मार्केटिंग के क्षेत्र में आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। कुछ नए अवसर प्राप्त होंगे, कुछ नई कामयाबी प्राप्त होगी, कुछ नयापन देखने को मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों यहाँ पर पारिवारिक जीवन में जो उथल पुथल थी वो दूर होगी। परिवार में जो अविवाहित जातक है उनके नए रिश्ते आएंगे। परिवार में शुभ मंगल कार्यक्रम हो सकते हैं, कथा वार्ता हो सकती है। बड़े भाई बहनों का सहयोग और माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा। तो परिवार में काफ़ी यानी जो उलझने थी वो दूर होंगी। परिवार में यानी काफ़ी खुशियाँ देखने को मिलेगी क्योंकि इस सप्ताह के बीच में होलिका और होली का महापर्व भी है, जो आपको वीडियो को लास्ट में बताएंगे इस तूफानी खबर के बारे में। और मिथुन राशि को खासकर बात करें तो यहाँ पर घर के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, दाम्पत्य जीवन में खुशियां बरसेंगी, दाम्पत्य जीवन में पहले की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा बेहतर महसूस होगा, बहुत ही अच्छे पल महसूस होंगे। यानी कहा जाए तो मिथुन राशि के जातकों विशेष लाभ होगा। और आपके जब चतुर्थ भाव पे चंद्रमा गोचर करेंगे तो आपके धन इनकम में वृद्धि होगी, सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं, माता से लाभ होगा, माता के सुख में वृद्धि होगी, माता के स्वास्थ्य में लाभ होगा। प्रारंभिक शिक्षा जिनकी है उनके लिए बहुत विशेष रहने वाला है। और यहाँ पर देखा जाए तो संतान प्राप्ति के योग बनेंगे, संतान की चाहत पूरी होगी। जब पंचम भाव पे चंद्रमा गोचर करेंगे तो 20 और 21 मार्च के दिन विशेष रहेगा। शिक्षा के मामले में, संतान के मामले में और प्रेम जीवन के मामले में काफ़ी उपलब्धियां हासिल होगी। संतान के प्रबल योग बनेंगे, जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा, दाम्पत्य जीवन में खुशियां बरसेंगी, एक दूसरे का सपोर्ट और सहयोग प्राप्त होगा। लव लाइफ अच्छी रहेगी, लव पार्टनर के साथ काफ़ी अच्छे तालमेल रहेंगे इस सप्ताह। लव लाइफ यानी कि खूबसूरत, उनके साथ खूबसूरत वक्त बिताएंगे, घूमने फिरने जा सकते हैं, कुछ गिफ्ट और उपहार दे सकते हैं उनको, तोहफे दे सकते हैं या फिर आपको मिल सकता है उनसे। स्टूडेंट के लिए बात करें तो देखिए विद्यार्थी वर्ग के लिए बहुत अच्छा रहेगा, पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना हुआ है, पढ़ा हुआ हुआ याद कर रहे हैं और पढ़ाई लिखाई पर आप फोकस भी कर रहे हैं। साथ ही साथ मिथुन राशि के स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से बाहर निकलेंगे, स्वास्थ्य को लेकर जो समस्याएं थी वो दूर होंगी, उत्तम सेहत का लाभ ले पाएंगे। और साथ ही साथ आपके घर में किसी भी व्यक्ति के स्वास्थ्य में कोई नरमी थी तो यानी कि कोई दिक्कत थी तो अब उसमें नरमी देखने को मिलेगी।
और विदेश की यात्राएँ कर सकते हैं। विदेश में अपने कारोबार का विस्तार करने के लिए फिर आप घूमने फिरने या फिर किसी कार्य के लिए आप जा सकते हैं और साथ ही साथ राजनीतिक क्षेत्र से भी लाभ होगा और समाज में आपका मान प्रतिष्ठा सब कुछ मिलेगा। बड़े निर्णय ले सकते हैं, बड़े डिसीजन ले सकते हैं इस सप्ताह में। विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी, घर परिवार का सपोर्ट मिलेगा, सबके साथ सहयोग प्राप्त होगा, पिताजी के सहयोग से धन लाभ की प्राप्ति होगी। आइए अब हम बात करते हैं तूफानी खबर की। तो मिथुन राशि को इस सप्ताह आपके लिए तूफानी खबर यह है कि 17 मार्च को होलिका दहन और होली का महापर्व 18 मार्च को है। होलिका दहन और होली ये एक आपके लिए तूफानी खबर है। साथ ही त्रिग्रही राज्यों का निर्माण हो रहा है, ये भी आपके लिए एक तूफानी खबर है। होलिका दहन 17 मार्च को रात्रि नौ बजकर बीस मिनट से रात्रि दस बजकर इकतीस मिनट तक का शुभ मुहूर्त होगा। इस समय आप होलिका दहन कर सकते हैं। और अगले दिन रंगों वाली होली खेली जाएगी। रंगों का त्यौहार है जो पूरे घर परिवार के साथ खुशियां मनाते हैं, अपनों के साथ। तो ये दो दिन बहुत ही अच्छे और बहुत ही लाजवाब रहेंगे। मिथुन राशि को खुशियों से भरा रहने वाला है ये सप्ताह। विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी, हर कार्यों में आपको उपलब्धियां प्राप्त होंगी। और होलिका दहन का ये जो महापर्व है और होली का महापर्व है, इस दिन आप जैसे कि होलिका दहन के दिन आप जब होली जलेगी तो आप राई, चोकरा और थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च लेकर जाएं और अपनी मनोकामना को बोलते हुए अपने सर से तीन बार उल्टे बार के अपने घर के सभी सदस्यों से तीन बार उल्टे बार ले सर से और होलिका दहन में जला डाल दे तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। तो ये था आपके लिए एक तूफानी खबर, होलिका और होलिका दहन, यानी ये दो दिन बहुत रहे, अच्छे और लाजवाब रहेंगे। तो मिथुन राशि को यह सप्ताह आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। करियर, कारोबार और बिजनेस, व्यापार, घरेलू जीवन, प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। हर तरह से आपको खुशियां प्राप्त होंगी, हर तरह से आपको लाभ और मान सम्मान की प्राप्ति होगी, विशेष लाभ देखने को मिलेगा, विशेष कामयाबी प्राप्त करेंगे इस सप्ताह। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों के लिए साप्ताहिक राशिफल, यानी कि 15 मार्च से लेकर 21 मार्च 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों ज़्यादा वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिएगा। जय शनिदेव।